नमस्कार बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के छात्र हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको राजस्थान बोर्ड कक्षा दस गणित की जो ये बुक है और इस बुक में मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 में पूछे जाएंगे तो वो क्वेश्चंस मैं इस बुक में आपको टिक करवाने वाला हूं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। अगर आपने इन क्वेश्चंस को अच्छे से अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 से पहले इन क्वेश्चंस को आपने अच्छे से सोल्व कर लिया तो जो आपका अर्धवार्षिक का पेपर आता है सत्तर मार्क्स का, यानी सत्तर नंबर का, तो सत्तर में से सत्तर नंबर है वो आराम से बना सकते हैं। और ये ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं है आपके, चालीस या पचास क्वेश्चन है टोटल। अगर इन क्वेश्चंस को अगर आपने सोल्व कर लिया तो Maths के अंदर आप अर्धवार्षिक परीक्षा में एक अच्छा स्कोर बना सकते हैं। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि कक्षा टेंथ से रिलेटेड कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो सबसे पहले है आपके चैप्टर नंबर वन है, यानी प्रश्न माला आपके वन है वास्तविक संख्या, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हम रियल नंबर। तो इस चैप्टर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जिनको आपको टिक करना है और साथ में आप अपनी जो मैथ की बुक है वो लेकर आप सभी बच्चों को बैठना है और साथ साथ में जो क्वेश्चंस मैं आपको टिक करवा रहा हूँ साथ साथ में आपको टिक करना है। उसके बाद में सारे क्वेश्चंस को आप एक जो आपकी नोटबुक है उसके अंदर लिख सकते हैं, उसके बाद में आप सोल्व कर सकते हैं। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस, इस क्वेश्चन को आपको टिक करना है और इस संख्या का जो एच सी एफ है वो आपको आना चाहिए। यानी निम्नलिखित संख्याओं का एच सी एफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस, तो इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से सोल्व करना है, एच सी एफ है वो आना चाहिए। तो एक तो ये क्वेश्चन आपको टिक करना है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके, काफ़ी बार आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में आ चुका है, यानी रिपीटेड क्वेश्चन है। और मैं वही क्वेश्चन बता रहा हूं जो आपके अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए ही महत्वपूर्ण है। बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए आपके अलग से एक वीडियो बनाया जाएगा जिसमें बुक में क्वेश्चंस है वो टिक करवाए जाएंगे। ये वीडियो केवल अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए है। और एक है आपके एग्जाम्पल सात, यानी उदाहरण सात। उदाहरण सात है ये आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ ज्ञात कीजिए करिए और कीजिए, या फिर इन का एलसीएम भी ज्ञात कीजिए। यानी अभाज्य गुणनखंड विधि का प्रयोग करके आपको दो नंबर है, एक तो छियानवे है और एक आपके चार सौ चार, इन दोनों का आपको क्या करना है, एचसीएफ निकालना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, एलसीएम निकालना है। तो ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए, ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से सोल्व करना है। उसके बाद में है आपके जो आपके प्रश्नावली 1.2 है, तो एक्सरसाइज 1.2 में आपको क्वेश्चन नंबर 4 यानी एच सी एफ आपको दे रखा है। आपके पास कोई दो नंबर है 306 और छह सौ सत्तावन, इन दोनों का एच सी एफ आपके पास दे रखा है 9, और आपको क्या फाइंड करना है, क्या ज्ञात करना है, एलसीएम ज्ञात करना है। तो एक ये क्वेश्चन आपको टिक करना है। उसके बाद में है आपके उदाहरण 9 यानी एग्जाम्पल 9 है आपके रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, यानी रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है और ये आपको क्या करना है, प्रूव करना है। तो ये क्वेश्चन भी आपको <clears throat> अच्छे से आना चाहिए। ओके, और इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आपके आ सकता है, नंबर है वो चेंज हो सकता है, क्योंकि रूट तीन, रूट दो, रूट पाँच इनमें से एक नंबर आपके आ सकता है, लेकिन ये आपको आना चाहिए, ये आपको प्रैक्टिस करना है, सीखना है कि रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, इसको सिद्ध करना। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर, तो जो अगली जो चैप्टर है आपके एक्सरसाइज 1.4 यानी प्रश्नावली 1.4, इसमें आपको एक क्वेश्चन ही टिक करना है। बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया किए बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार शांत है या अशांत। अब इनमें आपको एक नंबर दे रखा है सत्रह बट्टे आठ, ये इंपॉर्टेंट नंबर है आपके जो आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में आने वाला है, सत्रह बट्टे आठ। इसका पहले तो आपको ये बताना है कि ये शांत है या अशांत। अगर ये शांत है तो इसका दशमलव प्रसार भी आपको आना चाहिए। ओके, उसके बाद में जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर 2 है बहुपद यानी पॉलिनोमियल्स। तो पॉलिनोमियल्स वाला जो चैप्टर है इसमें आपको कौन-कौन से जो क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको टिक करवा रहा हूँ, साथ साथ में आपको टिक करना है, उसके बाद में इन क्वेश्चंस को आपको सोल्व भी करना है। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे आपके जो 2.1 है उसमें आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। उसके बाद में जो प्रश्नावली 2.2 है, तो 2.2 में जो पहला क्वेश्चन है, पहले में जो पांचवा प्रश्न है ये टिक करना है आपको, यानी निम्न द्विघात बहुपदों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्य को तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। तो इसमें जो पांचवा प्रश्न है ये आपको टिक करना है और ये इंपॉर्टेंट है आपके टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, टी स्क्वायर माइनस पंद्रह इसके शून्य निकालने हैं। उसके बाद में जो शून्य का और जो गुणांक है उनके बीच जो रिलेशनशिप है, जो संबंध है, उसकी जांच भी आपको करके बतानी है। और उसके बाद में नेक्स्ट है आपके एग्जाम्पल नंबर 8 यानी उदाहरण 8 है आपके तीन x square minus x cube minus three x plus five, इसको आपको डिवाइड करना है इस नंबर से, उसके बाद में जांच भी करनी है। तो एक क्वेश्चन ये टिक करना है और एक है आपके उदाहरण 9 यानी टू एक्स की power four minus three x की power three minus three x square plus six x minus two, इसके सभी शून्य का आपको फाइंड करने हैं यदि आपको इसके दो शून्य रूट टू और माइनस रूट टू ज्ञात हैं। ओके, तो ये क्वेश्चन भी आपको आना चाहिए। उसके बाद में जो प्रश्नावली 2.3 और 2.3 में आपके एक तो आपको प्रश्न नंबर 3 करना है और एक आपको प्रश्न नंबर 4 करना है, ये दोनों क्वेश्चन है ये आपको अच्छे से करने हैं। उसके बाद में जो अगला चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर तीन है हमारा दो चरों वाले रेखिक समीकरण। तो दो चरों वाले रेखिक समीकरण, इसमें आपको कौन कौन से क्वेश्चन टिक करने हैं, तो इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके ग्राफ। तो ग्राफ का क्वेश्चन है वो तो आपके हर बार आता है, लेकिन जो छोटे क्वेश्चन है जिनका चांस है अर्धवार्षिक परीक्षा में, तो वो भी मैं टिक करवा रहा हूँ। तो इसमें जो प्रश्नावली तीन पॉइंट एक है, इसमें दूसरा क्वेश्चन आपको टिक करना है कि क्रिकेट टीम के कोच ने तीन हजार नौ सौ रुपये में तीन तो बल्ले खरीदे और छह गेंदें खरीदी, और बाद में उसने एक और बल्ला और उसी प्रकार तीन गेंदें तेरह सौ रुपये में खरीदी। तो इस स्थिति को बीजगणितीय रूप में लिखो। तो इस टाइप का एक शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, यानी आपको समीकरण है वो बनाना आना चाहिए, बीजगणितीय रूप बनाना आना चाहिए। तो देखिए इसमें तीन बल्ले हैं तो three x plus six y बराबर उनचालीस सौ रुपये और एक बल्ला यानी एक्स प्लस थ्री वाई बराबर तेरह सौ। तो इस टाइप से आपको समीकरण है वो बनाना आना चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चंस की हम बात करें तो आपके उदाहरण नंबर चार, उदाहरण नंबर चार में ये ग्राफ आना चाहिए आपको। जांच कीजिए कि समीकरण युग्म आपको दे रखे हैं एक्स प्लस थ्री वाई बराबर छः और two x minus three y बराबर बारह। इसका जो ग्राफ है वो सीखना है आपको, ग्राफ सभी बच्चों को आना चाहिए बनाना। और एक है आपके जो प्रश्न नंबर सात, प्रश्न नंबर सात ये किसमें है, कौन सी एक्सरसाइज में है, थ्री पॉइंट टू में। तो थ्री पॉइंट टू में क्वेश्चन नंबर सात आपको टिक करना है कि समीकरणों x minus y plus one बराबर जीरो, यानी ये दो समीकरण दे रखे हैं और x अक्ष और इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके और इसको आपको छायांकित भी करना है। उसके बाद में जो त्रिभुज आकार जो पटल है उसको छायांकित भी करना है। तो ये आपके अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, आने वाला है। उसके बाद में आपके प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन, तो तीन पॉइंट तीन में जो पहला प्रश्न है निम्न रेखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल करना है और इसमें आपको दो क्वेश्चन टिक करने हैं, एक तो चार का क्वेश्चन और एक पांच का क्वेश्चन, ये दोनों क्वेश्चन आपको आने चाहिए। और एक ये दूसरा क्वेश्चन है, इसमें two x plus three y बराबर ग्यारह और two x minus four y बराबर माइनस का ट्वेंटी फोर, इनको हल करना है आपको और इसे m का मान भी ज्ञात करना है जिसके लिए y बराबर एम एक्स प्लस थ्री है। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर की हम बात करें तो three point four, three point four में भी कुछ भी नहीं पढ़ना है और इसके जो एग्जाम्पल है वो भी नहीं पढ़ने हैं। उसके बाद में थ्री पॉइंट फाइव, तो थ्री पॉइंट फाइव में आपके एक क्वेश्चन है जिसको आपको तैयार करना है, क्वेश्चन नंबर तीन, यानी क्वेश्चन नंबर फोर में क्वेश्चन नंबर थ्री। यश ने एक टेस्ट में चालीस अंक अर्जित किए, जब उसे प्रत्येक सही उत्तर पर तीन अंक मिले, अशुद्ध उत्तर पर एक अंक की कटौती की गई तो उसे सही उत्तर पर चार अंक अधिक मिलते, अंक मिलते और अशुद्ध उत्तर पर दो अंक कटते, तो यश पचास अंक अर्जित करता। टेस्ट में कितने परसेंट थे? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में आने वाला है, अच्छे से आपको सोल्व करना है। बस आपके जो इसी, इस चैप्टर में आपको केवल इतना ही पढ़ना है। उसके बाद में चार नंबर चैप्टर है आपके द्विघात समीकरण यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो इस वाले चैप्टर में आपको कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ने हैं, तो चार पॉइंट एक में कुछ नहीं पढ़ना है, नो इसके एग्जाम्पल भी नहीं पढ़ने हैं। उसके बाद में प्रश्नावली चार पॉइंट दो, तो चार पॉइंट दो में क्वेश्चन नंबर चार आपको तैयार करना है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। ओके, उसके बाद में हम बात करें तो आपके जो एग्जाम्पल भी इसमें नहीं तैयार करने हैं आपको। और जो आपका चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर है आपके फोर, जो प्रश्नावली है फोर पॉइंट थ्री यानी चार पॉइंट तीन, तो चार पॉइंट तीन में केवल आपको तीसरा क्वेश्चन ही पढ़ना है। निम्न समीकरणों के मूल ज्ञात कीजिए, इसमें दोनों समीकरण आपको आना चाहिए, तो दोनों आपको सोल्व करने हैं, तैयार करने हैं। और चार पॉइंट चार में भी कुछ नहीं पढ़ना है। उसके बाद में है आपके जो चैप्टर नंबर फोर फाइव है आपके समांतर श्रेणी यानी एर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो इस वाले चैप्टर में आपको कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ने हैं, तो देखिए इसमें जो आपके एक्सरसाइज है 5.1 यानी प्रश्नावली 5.1 और 5.1 में जो तीसरा प्रश्न है इसमें नंबर कुछ भी चेंज हो सकता है, उसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन जो टाइप जिस टाइप का क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ उसी टाइप के उसी टाइप का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा हाफ ईयरली में। तो देखिए इसमें तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रत्येक एपी के लिए प्रथम पद निकालना है यानी ए निकालना है और सार्व अंतर यानी डी निकालना है, दोनों निकालने हैं। और ये चार क्वेश्चन दे रखे हैं, इस टाइप का क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिल सकता है अर्धवार्षिक परीक्षा में। उसके बाद में जो आपका नेक्स्ट है आपकी एक्सरसाइज 5.2 यानी प्रश्न माला 5.2 में ये क्वेश्चन आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और ये आपके हर बार अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछा जाता है कि एक समांतर श्रेणी है जिसमें 10 7 4 और इसका तीसवा पद ज्ञात करना है, तो ऑप्शन में भी आ सकता है और वैसे भी आ सकता है। उसके बाद में चार नंबर क्वेश्चन तैयार करना है, एपी तीन आठ तेरह अठारह, इसका कौन सा पद अठहत्तर है, और एक सातवां प्रश्न, आठवां प्रश्न, नौवां प्रश्न, ये तीनों प्रश्न सोल्व करने हैं। इन तीनों में से एक क्वेश्चन के ज़्यादा चांस हैं, जिसमें कौन सा क्वेश्चन है जिसके ज़्यादा चांस है, सातवां प्रश्न। ओके, उसके बाद में एक है आपके प्रश्न नंबर उन्नीस, सुब्बा राव ने उन्नीस सौ पचानवे में पाँच हजार रुपये के मासिक वेतन पर कार्य शुरू किया और प्रत्येक वर्ष दो सौ रुपये की वेतन की वृद्धि की, किस वर्ष में उसका वेतन सात हजार हो गया? तो ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है अच्छे से। उसके बाद में उदाहरण नंबर बारह, किसी एपी के प्रथम चौदह पदों का योग एक हजार पचास है, इसका प्रथम पद दस है तो बीसवां पद ज्ञात कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी अच्छे से आपको आना चाहिए। और एक है आपके उदाहरण नंबर पंद्रह, संख्याओं की उस सूची के प्रथम चौबीस पदों का योग याद कीजिए जिसका एनवा पद ए एन बराबर तीन प्लस दो एन से दिया जाता है। और एक है आपके उदाहरण नंबर सोलह, टीवी सेटों का निर्माता तीसरे वर्ष में छह सौ टीवी, सातवें वर्ष में सात सौ टीवी। तो इस टाइप का क्वेश्चन है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार आपके बोर्ड एग्जाम में भी आता है और सप्लीमेंट्री एग्जाम में भी आता है और अर्धवार्षिक परीक्षा में भी आता है।
और एक है आपके प्रश्नावली 5.3 में पहला प्रश्न, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों का योग याद कीजिए। तो दो सात बारह है, इसका दस पदों तक योग, ये भी काफी बार आपके अर्धवार्षिक में आ चुका है। तो पांच का जो चैप्टर है इसमें केवल आपको यही पढ़ना है, ओके। उसके बाद में जो नेक्स्ट चैप्टर है आपके छठा चैप्टर आपके राजस्थान बोर्ड में इस बार हटा दिया गया है। वह चैप्टर है बच्चों निर्देशांक ज्यामिति यानी कोऑर्डिनेट जियोमेट्री। अब कोऑर्डिनेट जियोमेट्री में आपको कौन कौन से क्वेश्चन टिक करने हैं, तो एक तो उदाहरण नंबर दो, इसमें सिद्ध करना है, चार बिंदु आपको दे रखे हैं और एक वर्ग के शीर्ष है, तो ये आपको बताना है। और उसके बाद में जो प्रश्नावली सात पॉइंट एक है, तो सात पॉइंट एक में भी आपके एक क्वेश्चन ही आपको टिक करना है, आठ हुआ। Y का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P का निर्देशांक और Q का निर्देशांक, इनके बीच की दूरी आपको दे रखी है, डिस्टेंस दे रखी है दस मात्रक, तो y की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके उदाहरण नंबर आठ। उदाहरण नंबर आठ क्या है कि बिंदु A दो माइनस दो बी माइनस सात चार को जोड़ने वाले रेखाखंड को समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर छः, जो प्रश्नावली आपके सात पॉइंट दो है, उसमें क्वेश्चन नंबर छः है, यदि बिंदु एक दो चार वाई एक्स छः और तीन पाँच इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हो तो एक्स वाई ज्ञात कीजिए, यानी एक्स वाई के मान आपको ज्ञात करने हैं। उसके बाद में जो आपके एक्सरसाइज है तो इसमें उदाहरण है आपके चौदह का, उदाहरण चौदह का आपको टिक करना है, के का मान ज्ञात करना है, बिंदु आपको दे रखे हैं और ये तीनों बिंदु क्या है कि संरेखी हैं, ओके। और प्रश्नावली सात पॉइंट तीन यानी एक्सरसाइज सेवन पॉइंट थ्री, तो इसमें question number three very very important है और काफी मार्क्स में ये आपके क्वेश्चन आने वाला है कि आपको तीन बिंदु दे रखे हैं और इन तीनों बिंदु से त्रिभुज की जो भुजाएं हैं उनके मध्य बिंदु से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है और इस क्षेत्रफल का दिए गए त्रिभुज के क्षेत्रफल के मध्य अनुपात ज्ञात कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सॉल्व करना है आपको। उसके बाद में जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारा त्रिकोणमिति का परिचय, चैप्टर नंबर आठ है आपके, और इसमें हम बात करें तो आपके जो एक्सरसाइज है आठ पॉइंट वन यानी आठ पॉइंट एक प्रश्नावली आठ पॉइंट एक, तो इसमें तीन क्वेश्चन आपको टिक करने हैं, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न, तीनों में से एक क्वेश्चन आपको अर्धवार्षिक परीक्षा 2021 में मिलने वाला है, ओके, Maths के पेपर में। और उसके बाद में जो प्रश्नावली है आपकी एक्सरसाइज है आठ पॉइंट दो, तो आठ पॉइंट दो में निम्नलिखित के मान याद कीजिए। इसमें तीसरा प्रश्न और चौथा प्रश्न, इन दोनों में से एक प्रश्न के चांस हैं आपके, दोनों प्रश्न आपको सॉल्व करने हैं। उसके बाद में प्रश्नावली आठ पॉइंट तीन, तो उदाहरण नंबर नौ आपको तैयार करना है और उदाहरण नंबर दस आपको तैयार करना है। और उसके बाद में है एक तो आपके प्रश्न नंबर तीन, यदि टेन टू ए बराबर कोट ए माइनस अठारह, टू एक न्यून कोण है, ए का मान ज्ञात कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए। अब देखिए काफी बच्चों की जो प्रॉब्लम है वो है 8.4। सर 8.4 में बता दीजिए, तो 8.4 में बच्चों पांच क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिनको आपको सॉल्व करना है, अच्छे से तैयार करना है, उनसे अलग आपके क्वेश्चन नहीं आने वाला है अर्धवार्षिक परीक्षा में। तो एक तो आपके तीसरा प्रश्न है sec A plus tan A one minus sine A किसके बराबर है, तो ऑप्शन में भी आ सकता है और वन मार्क में भी आ सकता है। उसके बाद में देखिए चार प्रश्न ये रहे, इसमें एक तो आपके छठा प्रश्न है, एक सातवां प्रश्न है, एक आठवां प्रश्न है और एक दसवां प्रश्न। इन चार प्रश्न को सॉल्व कर लीजिए, इनमें से ही आपको क्वेश्चन अर्धवार्षिक परीक्षा में देखने को मिलेगा। ओके, ये इंपॉर्टेंट है आपके। उसके बाद में चैप्टर नंबर नाइन हट चुका है राजस्थान बोर्ड में, दसवां चैप्टर भी आपके हट चुका है। तो सीधे हम बात करते हैं आपके चैप्टर नंबर ग्यारह। चैप्टर नंबर ग्यारह है आपके रचना। तो रचना है आपके कंस्ट्रक्शन वाला जो चैप्टर है, इसमें 11.1 और 11.1 में पहला क्वेश्चन टिक करना है। 7.6 सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचिए और इसे पाँच अनुपात आठ के अनुपात में विभाजित कीजिए, दोनों भागों को मापिए। एक क्वेश्चन तो ये है आपके, और उसके बाद में एक क्वेश्चन है आपके 11.2 में। क्वेश्चन नंबर चार है, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर ऐसी दो स्पर्श रेखाएं खींचिए जो परस्पर साठ डिग्री के कोण पर झुकी हुई हो। उसके बाद में जो चैप्टर नंबर बारह है और चैप्टर नंबर तेरह दोनों हट चुके हैं राजस्थान बोर्ड में, तो इन चैप्टर के बारे में हम कुछ भी नहीं पढ़ने वाले हैं। उसके बाद में सीधे हम चैप्टर नंबर चौदह पर आते हैं, फोर्टीन पर आते हैं, और चैप्टर नंबर फोर्टीन है, चौदह है हमारा सांख्यिकी यानी स्टैटिक्स। अब देखिए स्टैटिक्स में ये चैप्टर पूरा पढ़ना है, मैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं बताऊंगा क्योंकि इसमें आपके ज़्यादा कुछ भी नहीं है। एक तो है आपके माध्य, और माध्य में आपके तीन विधि हैं, जिसमें पहली विधि है समांतर माध्य, और दूसरी विधि है आपके कल्पित माध्य, और तीसरी है आपके पगविचलन माध्य। यानी समान जो माध्य है मीन निकाला जाता है वो तीन मेथड से निकाला जाता है। एरिथमेटिक मीन जिसको डायरेक्ट मीन भी बोलते हैं, समांतर माध्य, और एक है आपके एज्यूम्ड मीन जिसको कल्पित माध्य बोलते हैं, एक आपके स्टेप डेविएशन है जिसको पगविचलन माध्य बोलते हैं। तो तीनों विधियों से आपको माध्य निकालना, मीन निकालना आना चाहिए, और ये तो आपको तैयार करना ही है। उसके बाद में है आपके बहुलक, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, मोड। क्या कहते हैं, मोड। तो ये भी आपको सीखना है, आना चाहिए। उसके बाद में तीसरी चीज है आपके माध्यक, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, मीडियन। क्या कहते हैं, मीडियन। तो ये तीनों चीज आपको आनी चाहिए, माध्य, बहुलक, माध्यक। इसमें से एक क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम में आएगा, तो ये तीनों क्वेश्चन आपको आने चाहिए, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद में चैप्टर नंबर पंद्रह यानी प्रायिकता। तो प्रायिकता वाले चैप्टर में आपको कौन कौन से क्वेश्चन है जो आपको टिक करने हैं, जो इंपॉर्टेंट है। तो प्रायिकता में देखिए सबसे पहले एकदम इजी चैप्टर है प्रायिकता वाला, और इसमें ज़्यादा सूत्र भी नहीं है, एक सूत्र से आप काम चला सकते हो पूरा चैप्टर का। तो इसमें उदाहरण नंबर चार, अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है, इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि यह पत्ता एक इक्का होगा एक इक्का नहीं होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर आपके चैप्टर में मिलेगा आपके, कौन सा चैप्टर है आपके पंद्रह, इसमें एक ही एक्सरसाइज है आपके पंद्रह पॉइंट एक। तो पंद्रह पॉइंट एक में जो चौथा क्वेश्चन है, पहले में चौथा क्वेश्चन है, आपको आना चाहिए, वन मार्क दिला के रहेगा एक क्वेश्चन आपको अर्धवार्षिक में। किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग कितना होता है, एक। तो ये आंसर एक है, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में पांचवा प्रश्न है, यदि पी ई बराबर जीरो पॉइंट जीरो पाँच है तो ई नहीं की प्रायिकता आपको ज्ञात करनी है। और एक नौवा प्रश्न है, एक डिब्बे में पांच लाल कंचे, आठ सफेद, चार हरे हैं, इस डिब्बे में से एक कंचा यादृच्छिक निकाला जाता है तो इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा लाल होगा, सफेद होगा, हरा नहीं है, ये क्वेश्चन आना चाहिए। और एक है तेरहवा प्रश्न, एक पासे को एक बार फेंका जाता है तो निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो एक अभाज्य संख्या, दो और छह के बीच की स्थित कोई संख्या और एक विषम संख्या, ये क्वेश्चन आना चाहिए। और एक अठारहवा प्रश्न, एक पेटी में नब्बे डिस्क है, ये आपके हर बार अर्धवार्षिक में पूछा जाता है प्रायिकता वाला ये प्रश्न, तो इसको आपको अच्छे से सॉल्व करना है। एक पेटी में नब्बे डिस्क है जिन पर एक से नब्बे तक संख्याएं अंकित है, इस पेटी में से एक डिस्क यादृच्छिक निकाली जाती है तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी दो अंकों की एक संख्या, एक पूर्ण वर्ग संख्या और पांच से विभाज्य संख्या। तो ये आपके जो मैंने काफी क्वेश्चंस हैं जिनको मैंने सेलेक्ट करके भी आपको बताया है कि ये क्वेश्चन आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो इन क्वेश्चंस को आपको एग्जाम से पहले अच्छे से सॉल्व करना है, अच्छे से आपको तैयारी करनी है। और अगर आपने इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लिया तो अर्धवार्षिक का जो पेपर आता है आपके सत्तर मार्क्स का, तो सत्तर में से सत्तर नंबर बनाने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता है। तो इन क्वेश्चंस को आपको अच्छे से सॉल्व करना है। और मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें ताकि कक्षा टेंथ से संबंधित कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो।